सबसे पहली बार तो यह है कि माननिया नियालय के द्वारा याचना नहीं मिली है नहीं किसी तरीका कोई समन जारी किया गया है लेकिन अगर यह ख़बर सही है कि सचमुच पुलिस ने चार सीट दायर की है तो हम सबसे पहले जो है पुलिस को और मुदी जी को बहुत धन्यवा रहे थे लेकिन अगर सरकार ने चार सीट दाखिल की है तो हम इस बात की करी निंदा नहीं करेंगे सिर्फ इस संबंद में एक बात बोलना चाहते हैं कि चुनाव से छीट पहले जो यह चार सीट दायर की गई है इसके पीछे एक राजनितिक मंसा है राजनितिक मंसा इस प्रठिशा की आदाने वाले में चुनावी सभाव में प्रधान मंतरी अपना भाशन दे सके उनके रहे उनके शामगरी तैयार कि जा रहे हैं इस किसी भी मने में थोस कार्वाई का कोई आधार दिखाई नहीं देता है और सरकार खुद इस मामले में serious नहीं दिखाई दे रही है क्योंकि अगर सरकार का आरोप है कि इस देश में इस देश के खिलाफ कुछ लोगों ने बोला है तो चार सीट दायर करने में आखिर इतना वक्त क्यों लिया गया तो नाव से ठीक पहले यह चार सीट दाखिल करने के पीछे मनसा क्या है यह जो गंभीरता का कमी दिखाई देता है वही गंभीरता की कमी जो है आरक्षन के मामले में भी दिखाई देती है वही गंभीरता की कमी जब GST का जो कैप है उसको बढ़ा करके जो 40 लाग किया गया है उसमें दिखाई देती है कुल मिला करके हम कह सकते हैं कि हर तरफ धरस्टाचार, किसानों पर रत्याचार और जिस तरीके से विपल हो रहा है इस देश के छोटे ब्यापारियों का कारोबार इस मुद्दे को छुपाने के लिए ढखने के लिए यह जो जूट और लूट की सरकार है उस सरकार तरह तरह के जो है उसके द्वारा हथकंडे अपनाया जा रहे हैं लेकिन इस मामले में कोई कारोई हो और हम सिर्फ यह चाहते हैं कि देश हित का यह मुद्दा है और देश हित के मुद्दे को ले करके जिस तरीके से बीजेपी छाती कूटती है तो उसका सीरियसनेस दिखाई देना चाहिए हम अब भी चुनवती देते हैं इस सरकार को और इनकी पुलिस को इस मामले में सनी देवल की फिल्म की तरह तारीख में तारीख न दिया जाए तुरित कारवाई करते हुए स्पीडी ट्राइल करते हुए इस पूरे के पूरे मामले का निप्तारा किया जाए हम खुद हर खुपया चाहिए दो करोर नौकरी चाहिए और इस देश के किसानों और मजदूरों का जो सवाल है इस देश के दलितों पिछरों अती पिछरों और समानिवर के गरीब किसान और मजदूरों का जो सवाल है उन सवालों को हम उठाते रहेंगे चार सीट तो क्या आप जेल मे दिखाईए हर बार हर मंच पे जाकर के बुले हैं कि चार सीद दाखिल कीजिए अभी भी चार सीद दाखिल हुआ है कि नहीं हुआ है इस संब्ध में कोई बस्कवा उत्तर प्रदेश में साथ आये हैं जिस तरीके से बिहार में एक महागठवनन बनाने की बात हो रही है जिस तरीके से देश के दूसरे राजियों में जिस तरी अभिपक्ष के लोग इकठा हो रहे हैं तो कहीं न कहीं यह सरकार घवराई हुई है और घवरा करके डि से रहने की जरूरत है और तरह-तरह का चार खेलेंगे मंदिर-मस्जित का चार खेल चुके हैं आरक्षन का का츠 खेलेंगे न्गसल अरवन चारह ŞuId ने तरह के लिए कुछ कुछ नहीं है सिवाए पाकिस्तान हिंदू और मुसल्मान के लिए इसलिए इनको खेलने देने की ज़ुरत है मैं सिर्फ और सिर्फ देश बास्यों से अफील करना चाहता हूं कि आप सरकार पर दवाब बनाईए कि जनता का टेक्स का पैसा बरवाद नहीं हो इमिडेटली इस